लेकिन यदि आपको सही माइने में प्रकृती की खूबसूरती को देखना है तो आपको उत्रकाशी डिस्टिक जरूर गुमना चाहिए नमबर वन क्यारकुटी ट्रैक आप में से बहुत से लोगों को क्यारकुटी ट्रैक के बारे में नहीं पता होगा यहाँ ट्रैक उतरकाशी डिस्टिक्स से 70 किलमेटर दूर इस्थित हरसिल वैली से 18 किलमेटर की पैदल दूरी पर इस्थित है मैं आप लोगों को यगिन दिलाता हूं कि परकृती का ऐसा खूबसूरत नजारा आपने कभी नहीं देखा होगा नमबर दो बगोरी हरसल विलेज जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि हरसल उत्तरकाशी डिस्टिक्स से 70 किलमेटर की दूरी परिस्टित है यहाँ विलेज पहाडों के बीच में बसा एक खूबसूरत गाउं है जहां आप सेप के बगीचे उचे हमाले और उचे पहाडों से बैकर आने वाली खूबसूरत नदियों के दर्शन कर सकते हैं नमबर 3 दैरा बुग्याल ट्रैक दैरा बुग्याल उत्रकाशी डिस्टिक्स से 40 किलमेटर दूर इस्टित पटवाडी गाउं से 8 किलमेटर की पैदल दूरी पर इस्टित है दैरा बुग्याल में आप पहाडों के उपर चादर की तरह बिच्छे हुए हरे गास की बुग्याल का दर्शन कर सकते हो यहां एकलोता ऐसा ट्रैक है जो 12 महेंने खुला रहता है नमबर 4 लंका ब्रेज लंका ब्रेज एशिया का हाइस रीवर ब्रेज है जिसे समुदर तल से 2790 मीटर की उचाई पर बनाया गया है लंका ब्रेज उतरगाशी टिस्टिक से 80 किलमेटर की दूरी पर इस्थित है अगर आप लोग गंगुत्री दाम के दर्शन करने जाते हो तो आपको लंका ब्रेज को पार करना होता है यहां ब्रेज बॉर्डर सेक्यूरिटी के लिहास से बहुत इंपॉर्टन है क्योंकि लंका ब्रेज चाइना बॉर्डर से लगब 50 किलमेटर की दूरी पर स्थित है यहां एक लोगता ऐसा ब्रेज है जो इंडियन आर्मी को चाइना बॉर्डर तक पहुचाने में मदद करता है नमबर पांच गरतांगली ब्रेज गरतांगली ब्रेज को 28 अतादी में पेशावर के पठानों ने हिमाले की खड़ी पहाड़ी को काट कर बनाया था इस ब्रेज की लंबाई 500 मीटर है जो बारत तिबबर वेपार का साक्षी रहा है हमारे पूरवज इसी मार्ग से दिबबर जाकर अपना वेपार करते थे अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो लिस इस वीडियो को लाइक करें और नीचे देख रहे लाट रंके सबस्क्राइब बटन को जरू दवाए धन्यवाद झाल